असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब आच में आपको एकदम परफेक्ट पूरी की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी जो के एकदम परफेक्ट फुलेगी तो चलें इसे बनाना स्टार्ट करते हैं इंक्रीडियन्स देख लेते हैं यहां पर मैंने तीन कप मैदा लिया है और इसे मैंने च्छान लिया था और उसके बाद यहां पर मैंने एक कप आटा लिया है इसे भी मैंने च्छान लिया था टू टेबल स्पून मैंने यहां पर आईल लिया है और उसके बाद वन टेबल स्पून मैंने यहां नमक लिया है तो चलिए इस आटेको घून लेते हैं, सारा मैदा हमने इसके अंधर दाल दिया है। को पूंचे ऊपशा लिए लेता हैं दाल देंग है। एक कभ जो हमने आट लिया प्रश मिंत बाद सब आठा time कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर नीम गरम पानी दाल देंगे और थोड़ा थोड़ा पाइन डाल दाल के हम इसे घून लेंगे थोड़ा थोड़ा पाइन डाल दाल के हम इसे अच्छी तना आटे को घून लेंगे गरम पानी से आटा बहुत सौफ बनता है और यह देखें थोड़ा थोड़ा पाइन डाल डाल के हम इस आटे को अच्छी तना घून लेंगे और उसके बात यह देखें हमारा आटा गुंचुका है अब इसके अंदर उएल लगा के थोड़ा सा और इसको ओड़ा सा और गुंदेंगे हम तोड़ी सी इसके अंदर हम मुक्या लगाएंगे ताके थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए यह आटा और यह देखे हमारा परफेक्ट आटा हमारा घुन चुका है अब हम इसको दो-तीर मिनट के लिए ढखके रख देंगे और दो-तीर मिनट हो चुके हैं और उसके बाद हम इसकी फड़ा सा हाथ में तेल लगाएंगे और उसके बाद हम इसके अंदर पेड़े बना लेंगे हम नॉर्मल पेड़े बनाईएगा ज्यादा बड़े नहीं और अच्छी तरह हम इस पेड़े बना लेंगे नॉर्मल पेड़े बना लेंगे और एक और बना लेंगे हम और यह देखें यह हमने पांच फेड़े बनाए है नॉर्मल साइज के अब थोड़ा सा ओईल लगाएंगे और इसको बेलेंगे हलके हाथों से साइडों से पतला कर लेंगे और उसके बाद हम बेलन पर थोड़ा सा ओईल लगाएंगे और उसके बाद हम इसको जदा बड़ा नी बेलेंगे नॉर्मल बेलेंगे हलके हाथों से हम इसे बेलेंगे बिल्कुल गोल बेलेंगे इसको और यह देखे हमारा पेड़ा तयार है अब हम इसके अंदर पूरी को गरम तेल में पूरी को डाल देंगे और इसको चम्चे के मदद से इस तरह साइटों से दबाएंगे ताकि इसके अंदर से एर जो है वो निकल जाए और हमारी पूरी फ